हार्ट से जुड़ी किसी भी समस्या के लिए आए Mugdha EECP and heart care centre, जहां होता है 70% से 100% heart blockages treatment without surgery, no side effect, with advanced soundless PSK machine.
Mugdha EECP and Heart Care Center behind Mount Carmel School, Ajni Square, Nagpur.
मौदा शहर में कुछ दिनों से आवारा कुत्तों का आतंक बना हुआ है। कईयों को काट कर घायल कर दिया गया है। शहर के विभिन्न इलाकों में आवारा कुत्ते घूमते रहते हैं। खेलते समय बच्चों पर जानलेवा हमले की कई घटनाएं हो चुकी है।
ऐसी ही एक घटना हाल ही में मंगलवार की शाम मौदा शहर के गणेश नगर में घटी। शहर में किराए से रहने वाले अंकुश शहाने के 3 वर्षीय बेटे वंश अंकुश शहाने पर आवारा कुत्तों ने हमला कर दिया और उसकी गर्दन और हाथ के लिगामेंट तोड़कर गंभीर रूप से घायल कर दिया। वंश को तुरंत मौदा के ग्रामीण अस्पताल में स्थानांतरित कर दिया गया। इलाज के दौरान वंश की मौत हो गई। यह घटना मंगलवार शाम की है। इससे शहर में बच्चों के बीच भय का माहौल व्याप्त हो गया है। अंकुश शहाने और उनकी पत्नी भाड़े से बच्चों के साथ मौदा शहर में रहते हैं और बोरगांव में रामदेव बाबा सालवंत कंपनी में काम करते हैं। उनका 3 साल का बेटा वंश घर के सामने खेल रहा था, तभी आवारा कुत्तों ने उसे काट लिया और उसकी गर्दन और हाथ की हड्डी तोड़ दी। इलाज के दौरान वंश की मौत हो गई। मौदा के निवासियों की मांग थी कि नगर पंचायत प्रशासन आवारा कुत्तों से निपटने के लिए तत्काल ठोस कदम उठाए, लेकिन प्रशासन की ओर से किसी भी तरह की व्यवस्था नहीं किए जाने से शहर में कुत्ते प्रेमियों की संख्या बढ़ गई है। कुछ लोगों के लिए कुत्ता पालना प्रतिष्ठा का प्रतीक माना जाता है। इसी तरह आज शहर में घूमने वाले आवारा कुत्ते फेंके गए भोजन से अपना जीवन यापन करते हैं। वे मौदा शहर में होटल, ढाबों, मंगल कार्यालयों, मटन मार्केट के आसपास समूह में रहते हैं। उन्हें वही खाना मिल जाता है और फिर वे शहर की अलग-अलग बस्तियों में घूमते रहते हैं। नागरिकों द्वारा नगर पंचायत में लगातार शिकायत करने के बावजूद अधिकारी ने मामले को गंभीरता से नहीं लिया है। आज ऐसी दुर्भाग्यपूर्ण घटना मौदा शहर में घटी है। इस पर नगर पंचायत ठोस कदम उठाए तथा संबंधित घटना की पूरी जांच होनी चाहिए, ये नाराज नागरिकों का सवाल है। INBCN NEWS के लिए मौदा से अचल तिजारी की रिपोर्ट।